नमस्कार, न्यूज पीआर में आपका स्वागत है। मैं हूं आपके साथ प्रीति झा। भारतमाला परियोजना के तहत गया के जीटी रोड से पूर्व पश्चिम कॉरिडोर को जोड़ने के लिए उत्तर बिहार को एक और नया नेशनल हाईवे मिलेगा। जी हां, दरअसल बिहार का पहला Express Way आमस दरभंगा का निर्माण हो रहा है, जिसका विस्तार जो है वो जयनगर तक होना है। भारतीय राष्ट्रीय राजमार्ग प्राधिकरण एनएचएआई की ओर से इस सड़क का निर्माण किया जा रहा है। कोसी और पूर्णिया प्रमंडल को पटना से जोड़ने के लिए एक नई फोर लेन सड़क बनाई जाएगी। इस सड़क की शुरुआत जो है वो वैशाली के विदुपुर से होगी, जो पूर्णिया में समाप्त होगी। पथ निर्माण विभाग अभी इस प्रस्ताव पर काम कर रहा है। केंद्र सरकार के सहयोग से इस सड़क का निर्माण पूरा किया जाएगा। इसके लिए अभी जमीन अधिग्रहण की कार्रवाई जारी है। इसी क्रम में विभाग ने भी ये बताया कि इस सड़क के बन जाने पर भी कोसी और पूर्णिया प्रमंडल के लोगों को पटना आने जाने में अधिक दूरी तय करनी पड़ेगी, जिसका मूल कारण सिर्फ ये है कि कोसी और पूर्णिया प्रमंडल के जिलों का पटना आने जाने के लिए कोई भी सीधी संपर्कता नहीं है। इसे देखते हुए विभाग ने ये तय किया कि आमस दरभंगा Express Way से ही पैच इसे देखते हुए विभाग ने यह तय किया कि आमस दरभंगा Express Way से ही विदुपुर से एक नई सड़क बनाई जाए। विदुपुर से शुरू होने वाली ये सड़क समस्तीपुर के दहसिलसराय जाएगी। इसके बाद सहरसा के सिमरी बख्तियारपुर और उदा किशनगंज होकर पूर्णिया में यह सड़क समाप्त होगी। इस सड़क के बन जाने से राज्य के जो सात जिले हैं, सहरसा, सुपौल, मधेपुरा, पूर्णिया, कटिहार, किशनगंज और अररिया को सीधा लाभ मिलेगा। इन जिलों के लोगों को पटना आने जाने में मौजूद समय की तुलना में आने वाले दिनों में कम समय लगेगा। इसके अलावा वैशाली, समस्तीपुर और पटना के लोगों को भी उक्त सात जिलों में जाने के लिए एक नया मार्ग मिल जाएगा। हालांकि सूत्रों के अनुसार प्रस्तावित सड़क का नक्शा और जो एक पत्र है वो जल्द ही केंद्रीय सड़क एवं राजमार्ग परिवहन मंत्री जो हैं नितिन गडकरी को भेजा जाएगा। केंद्र सरकार चाहे तो वो एनएचएआई के माध्यम से इस सड़क का निर्माण करा सकती है, या फिर केंद्र सरकार राज्य को सहयोग कर पथ निर्माण विभाग से भी इस सड़क का निर्माण करा सकती है। वैसे राज्य सरकार की कोशिश यही होगी कि प्रस्तावित जो सड़क के लिए बिहार सरकार जमीन अधिग्रहण करे, इसका निर्माण कार्य जो है वो एनएचएआई के माध्यम से ही हो। इस सड़क के बन जाने से उत्तर बिहार के बाढ़ग्रस्त जिले जो भी हैं उस क्षेत्र का विकास और तेजी से हो सकेगा और विकास के आयाम को एक नई गति मिल जाएगी। न्यूज़ पीआर के साथ मैं प्रीति झा।